नमस्कार मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि Vrish राशि वालों का आने वाला तीन दिन यानी कि 8 फरवरी, 9 फरवरी एवं 10 फरवरी का दिन कैसा बीतेगा। आने वाले तीन दिनों में Vrish राशि वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। अगर आप ये सारी बातें जानना चाहते हैं तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले तीन दिनों का अनोखा टोटका एवं भाग्यशाली रंग है तो आप उसे भी देखें। मित्रों, यदि आप अपनी जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में अगर आप कोई भी बातें मेरे से पता करना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे कॉल या मैसेज करते हैं तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके कामकाज, आपके व्यापार, व्यवसाय के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने व्यापार, अपने व्यवसाय में कोई भी परिवर्तन, कोई भी बदलाव करना चाहते हैं तो बदलाव करते समय जल्दीबाजी करने से आपको बचना होगा, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप ऐसा नहीं करते हैं, जल्दीबाजी में यदि आप कोई भी बदलाव करते हैं तो आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। वैसे आने वाले समय में यदि आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से भी आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। आने वाले तीन दिनों में किसी छोटी-मोटी बातों के कारण आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका के साथ आपका नोक-झोंक होगा, लेकिन आने वाले समय में नोक-झोंक करने से, बहस करने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके प्रेम संबंध में परेशानी का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा।
वैसे आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार की बात करें तो आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपके घर वालों का साथ, आपके घर वालों का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। घर वालों के साथ इनके सपोर्ट के कारण आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका एवं भाग्यशाली रंग क्या होगा। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। अपने पूजा पाठ से आपको भगवान विष्णु को खुश करना होगा। यदि आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला तीन दिन बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है भूरा एवं सलेटी। तो यही था आपके आने वाले तीन दिनों का राशिफल। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें। इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।